हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, कल मैंने ये टेबल रनर आपको बताया सिखाया था बनाना, कलरफुल जो कि काफ़ी सुंदर था, उस पर भी हमने फ्री मोशन क्विल्टिंग की है। तो आज की वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही प्यारी सी quilted bedsheet बनाने बताने वाली हूँ, जो कि बनाने में काफ़ी आसान है। आप बड़े साइज़ की और छोटे साइज़ की बना सकते हो, जैसी भी आपको चाहिए। तो मैं आपको दिखाऊंगी, उसमें मैं फोम का यूज़ करूंगी। और फ्रेंड्स, अगर हम फ्री मोशन क्विल्टिंग करते हैं तो फोम जो है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ कौन-कौन से फैब्रिक मैं यूज़ करने वाली हूँ। तो ये जितने भी फैब्रिक मैं ले रही हूँ, थोड़ा सिंथेटिक फैब्रिक है। और ये मेरे पास एक जॉर्जेट का कपड़ा पड़ा था, जो कि कुछ मुझे मार्केट में ना थोड़ा सस्ता मिल गया था, थोड़ा सा ये ख़राब था, डिफेक्टिव पीस था, तो मुझे थोड़ा सस्ता मिल गया था, तो इसका भी मैं यूज़ करूँगी। और ये देखिए फोम जो है मैंने कट कर ली है। तो ये मैंने 12 बाई 12 के पीसेस कट कर लिए हैं, छः पीस मैंने कट किए हैं। फ्रेंड्स, अगर आप बड़े साइज़ की बनाना चाहते हो तो बना सकते हो। मैंने आपको सैंपल के तौर पे बना के दिखा दिया, 12 बाई 12 का है, तो बड़े साइज़ की आप बना सकते हो। तो देखिए जो ये जॉर्जेट का फैब्रिक था वो मैं नीचे रख लूँगी लाइनिंग के लिए, एज ए लाइनिंग इसको यूज़ करूँगी। और ऊपर से ये देखिए मेन फैब्रिक को रखूँगी और इसको चारों साइड से हमने पहले सिलाई लगा लेनी है। तो हमने क्या करना है, अगर आप आपसे अच्छी तरह से जैसे बिगनर हो, आप सीख रहे हो, तो आप पहले पिन्स लगा सकते हो। ये देखिए इस तरह से पिन्स लगा लीजिए और फिर चारों साइड से सिलाई लगाएंगे। मेन फैब्रिक और फोम और नीचे लाइनिंग वाला कपड़ा जो है ताकि अच्छे से अटैच हो जाए। और इस बात का आपने ध्यान रखना है कि इसमें कोई झोल वगैरह नहीं आना चाहिए, बिल्कुल हाथ ऊपर से हाथ से सेट करते हुए ना फिर आपने कपड़े पे चारों साइड पे सिलाई लगानी है। तो इस तरह से सारे पीसेस जो हैं उन पे मैं लाइनिंग लगा के और बीच में फोम रख के सारे तैयार कर लेती हूँ। फिर मैं आपको दिखाऊंगी जो मेरी सिंगर मशीन है, मल्टी स्टिच जो सिंगर मशीन होती है ऑटोमेटिक, उसके साथ मैं डिज़ाइनिंग करने वाली हूँ। तो सारे पीसेस पहले मैं जोड़ के रख लेती हूँ। तो देखिए इस तरह से सारे पीस मैंने रेडी कर लिए हैं, ये देखिए। तो अब हम क्विल्टिंग करेंगे, तो आइए क्विल्टिंग सीखते हैं। अगर आपके पास भी ऐसी मशीन है तो आप इसके साथ जो है फ्री मोशन क्विल्टिंग कर सकते हो। इसका मैंने सिर्फ नीचे से जो फीड डॉग होता है वो उतारा है नीचे से, और ये जो इसका आम सिंपल फुट होता है वो वाला ही है इसमें लगाया हुआ। क्विल्टिंग के लिए, फ्री मोशन क्विल्टिंग के लिए एक फुट और आता है, लेकिन वो मेरे पास नहीं है। तो इसके साथ भी क्विल्टिंग हो जाती है। हमने प्रेशर फुट को डाउन नहीं करना है, प्रेशर फुट जो है उसको हमने ऊपर ही रखना है। ये देखिए, तभी हमारा कपड़ा इस तरह से हिलेगा। तो जैसा भी डिज़ाइन आपके, आप ड्रॉ भी कर सकते हो। अगर आप इस तरह से ये देखिए हाथ चलाते जाएंगे, धीरे धीरे आपको प्रैक्टिस भी हो जाएगी अगर आप सीखना भी चाहते हो तो। ये देखिए इस तरह से ऐसे हमने बिल्कुल, मैंने ना फ्री मोशन जहाँ को भी मेरा हाथ चलता है उसी हिसाब से मैं क्विल्टिंग इस पर कर लूँगी। तो इस तरह से अगर हम क्विल्टिंग करते हैं ना तो जो ये फोम हम बीच में डालते हैं ना, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होती, ना ही फटेगी, क्योंकि पूरा तो हमने इसको quilte कर लिया तो बीच में से फटने का इसका कोई चांस नहीं रहता। अच्छी तरह से अगर हम quilte कर लेंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं फटेगी। ये देखिए इस तरह से हमने चलाते जाना है। हाथ भी बहुत तेज़ हमने नहीं चलाना है, बिल्कुल धीरे धीरे जितनी स्पीड मशीन की है उतनी ही स्पीड से आपने हाथ को चलाना है। अगर आप मशीन तेज़ चलाओगे तो हाथ भी आपको तेज़ ही चलाना पड़ेगा। तो इस हिसाब से आप चलाइए कि इसमें टांका जो है बिल्कुल अच्छे से आए, स्टिच जो है बढ़िया करके आए। तो पूरे पीसेस मैं इसी तरह से रेडी करके फिर आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से मैं इनको जोड़ूंगी। बहुत आसान है, अगर आप छोटे छोटे पीसेस पे क्विल्टिंग करके जोड़ते हो ना तो बिल्कुल भी अगर आप बिगनर है तो आपका जो भी प्रोजेक्ट आप बना रहे हो उसमें बिल्कुल भी झोल नहीं आएगा। तो क्विल्टिंग तो आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से इस पर हो रही है। आ, सिंपल मशीन से क्विल्टिंग कैसे करते हैं वो भी मैंने बताया है एक वीडियो में, आ, वो भी मैंने फ्री हैंड बताया है, लेकिन उसमें थोड़ा सा आ, अलग तरीके से क्विल्टिंग होती है। इसमें जो है फ्री मोशन क्विल्टिंग हम कर सकते हैं। इसमें से फ्री डॉग को उतारना होता है, बाकी हमने इसमें कोई भी चेंजेस नहीं करना। ये जो प्रेशर फुट है ये एक फ्री मोशन क्विल्टिंग का एक प्रेशर फुट जो होता है वो आता है। मैंने ऑनलाइन मंगवाया है, जब आ जाएगा तो मैं आपको दिखाऊंगी और फिर उसी के साथ ही हम क्विल्टिंग करेंगे। ये देखिए, देखो कितनी बढ़िया इससे क्विल्टिंग हो रही है ना। तो ये देखिए इसी तरह से पूरा हमने इसको भरते जाना है और सारे पीसेस जितने भी मुझे चाहिए वो सारे मैं रेडी करके आपको दिखाती हूँ। तो देखिए सारे पीसेस को मैंने रेडी कर लिया है। ये देखिए इस तरह से मैंने डिज़ाइनिंग की है। ये देखो जो कि देखने में काफ़ी सुंदर लग रही है। ये देखिए, तो इस तरह की bedsheet आपको मार्केट में भी मिल जाएंगी, लेकिन काफ़ी कॉस्टली होती है, तो हम घर पे भी इनको बना सकते हैं। अब देखिए इनको हमने ये देखिए इस तरह से जोड़ना है, क्योंकि मैंने छः पीसेस बनाए हैं।
तो दो दो करके हम जोड़ेंगे। ये देखिए, इस तरह से सिलाई लगाते हुए हमने इनको जोड़ लेना है। धागे वगैरह जो आपको दिख रहे हैं ना, उनको मैं फिनिश कर दूँगी। धागे वगैरह कट कर लेंगे, अच्छे से इसकी फिनिशिंग करेंगे। तो देखिए, दो पीस मैंने जोड़ लिए हैं। इसी तरह से सारे पीसेस को जोड़ लूँगी। दो दो पीस जो है हम इनके जोड़ लेंगे। सिलाई लगाते हुए ये देखिए, इस तरह से हमने स्टिच कर लेना है। एक्स्ट्रा जो फैब्रिक आपको दिख रहा है ना, इसको हम कट कर लेंगे। ये देखिए, तो सारे पीसेस मैंने जोड़ लिए हैं, आप देख सकते हैं। इस तरह से रखूँगी। और अब नीचे रखने के लिए हमें कोई फैब्रिक चाहिए, तो कोई भी कपड़ा आप पुरानी bedsheet या कुछ भी, कोई भी कपड़ा आपके पास पड़ा है ना, वो आप ले सकते हैं। उसको हम थोड़ा थोड़ा सा बढ़ा के रखेंगे, क्योंकि इस साइड पे हम इसके बॉर्डर जो लगाएंगे ना, आज मैं अलग तरीके से आपको बताऊंगी। ये देखिए, इस तरह से रखेंगे। इतना इतना कपड़ा जो है मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखा है। आप दीवान की बना रहे हो तो दीवान का साइज़ लेकर उस साइज़ से आप बना सकते हो, उसी हिसाब से। तो इसको पहले हमने जोड़ना है यहाँ से, ऊपर से एक सिलाई लगा के इसको मैं जोड़ लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ अगला हमने कैसे जोड़ना है। ऊपर से मैंने सिलाई लगा ली है, ये देखिए, और नीचे पिंस लगा ली हैं। अब दूसरे पीस को ये देखिए, इस तरह से उल्टा करके रखते हुए हमने यहाँ से सिलाई लगा देनी है, यहाँ से सिलाई लगा देंगे। तो देखिए, इसको भी मैंने जोड़ लिया है, सिलाई लगा ली है। अब यहाँ पे भी अच्छी तरह से पिंस लगा लेंगे और फिर अगला पीस फिर से इस पर उल्टा करके रखते हुए जोड़ लेंगे। ये देखिए, इस तरह से रखते हुए इसको भी हमने जोड़ लेना है। तो देखिए, सारे पीसेस मैंने जोड़ लिए हैं, साइड पे पिंस लगा ली है। अब एक पट्टी लेंगे हम, ये देखिए, इस तरह से पट्टी को उल्टा करके रखते हुए सारा इस साइड पे भी और दूसरी साइड पे भी लगा लूँगी। पहले दोनों साइड पे लगाऊंगी। तो देखिए, मशीन पे आपको लगा के दिखाती हूँ। ये देखिए, यहाँ से ही हम शुरू करेंगे इसको पट्टी को लगाना। ये देखिए, इस तरह से रखते हुए हमने पट्टी को जोड़ लेना है, इस पर अटैच कर लेना है। और इसमें भी हम फोम डालेंगे, तो मैं दिखाती हूँ आपको। शायद पहले भी वीडियो में मैंने आपको दिखाया है, ऐसे जब पट्टी लगाते हैं तो उसमें फोम कैसे रखते हैं। तो यहाँ तक ही हमने पट्टी को लगाना है, ये देखिए, क्योंकि उस साइड पे भी हमने बाद में पट्टी लगानी है। तो देखिए, इस तरह से आएगा ये बॉर्डर, जो कि देखने में काफ़ी सुंदर भी लगेगा। अब हमने कोई भी फोम के जैसे आपके पास छोटे पीस भी हैं ना, ये देखिए, जो भी मेरे पास छोटे पीस होते हैं उनको मैं फेंकती नहीं हूँ, ऐसे ही रख लेती हूँ। अब देखिए, इस तरह से रखते हुए हमने इस पर सिलाई लगानी है।
ये कपड़ा मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखा है, जो ये लाइन, लाइंस वाला कपड़ा आपको दिख रहा है, ये मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा रखा है क्योंकि नीचे वाली साइड को मैं इसको फोल्ड करूँगी। पट्टी लगाने के कई तरीके होते हैं, आज मैं बिल्कुल आसान से तरीके से आपको बता रही हूँ। एक्स्ट्रा इस पर और कोई पट्टी नहीं हम लगाएंगे, ये जो पट्टी लगा रहे हैं ना, इसको हम नीचे वाली साइड को फोल्ड करेंगे। कई बार वीडियो में मैं आपको बताती हूँ उल्टी साइड से लगाते हुए आ, सीधी साइड को फोल्ड करते हैं, लेकिन आज जो हम पट्टी लगाएंगे ये अंदर वाली साइड से मैं लगाऊंगी और आ, उल्टी साइड को हम इसको फोल्ड करेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने सिलाई लगा ली है। अब इसके ऊपर भी मैं क्विल्टिंग कर लूँगी, सीधी सीधी लाइनें लगा लूँगी ताकि फोम हमारी टूटे नहीं। बिल्कुल साथ साथ में दो सिलाइयाँ मैं लगा लूँगी। इसके साथ क्या होता है फिर फोम जो है ना बिल्कुल भी टूटती नहीं है। ये देखिए अब आगे सिलाई लगा लूँगी। तो फ्रेंड्स थोड़ी मोटे साइज़ की अगर आप थोड़ी मोटी फोम भी डालना चाहते हो तो वो भी डाल सकते हो। अगर आप बेड पे बिछाने के लिए भी bedsheet बना सकते हो और ओढ़ने के लिए भी आप बना सकते हो, जो कि देखने में भी काफ़ी सुंदर लगती है। और अगर आप नीचे फ्लोर पे बिछाने के लिए बनाना चाहते हो तो वो भी आप बना सकते हो अपनी ज़रूरत के हिसाब से, जैसे भी आपको कोई चीज़ चाहिए उस हिसाब से आप बना सकते हो। तो क्विल्टिंग मैंने कर ली है। अब देखिए अंदर वाली साइड को इस तरह से मैं फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लूँगी। ये देखिए इस तरह से हमने सिलाई लगा लेनी है। तो एक साइड से सिलाई को कंप्लीट करते हुए सेम इसी तरीके से दूसरी साइड पे भी पट्टी को अटैच करूँगी बीच में फोम रख के, और चारों साइड इसी तरह से हमने पट्टी को अटैच करना है और साथ में क्विल्टिंग भी कर लेनी है। बीच में सीधी सीधी लाइनें लगा लेंगे ताकि फोम हमारी बीच में से टूटे ना टूटे ना। ये देखिए वॉश करने के बाद भी ये टूटे ना, तो बिल्कुल भी ये वॉश करने के बाद भी ख़राब नहीं होगी फोम, क्योंकि इसमें हमने अच्छे से क्विल्टिंग की है। और आपको मैंने पॉलिस्टर फाइबर शीट जो होती है वो वो भी बताया है, अगर आप उसको यूज़ करना चाहते हो तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो, लेकिन वो कॉस्टली होती है थोड़ी सी, लेकिन अगर आप घर के लिए कोई चीज़ बना रहे हो तो आप उसको यूज़ कर सकते हो। तो ये देखिए पट्टी लगा के मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है। बहुत ही प्यारी हमारी ये quilt देखो बन के रेडी हो गई है। तो आप बड़े साइज़ की bedsheet, डबल बेड की, दीवान की, किसी भी साइज़ की बना सकते हो। बस इसी तरीके से आपने छोटे छोटे पीस लेकर quilt कर लेने हैं।
ये सबसे आसान तरीका होता है बिगनर के लिए। अगर बड़े साइज़ की bedsheet को एक साथ आप quilte नहीं कर सकते, झोल आ जाता है, तो आप छोटे-छोटे पीसेस में छोटे-छोटे ब्लॉक्स बनाकर उसको quilte कर सकते हो, जो कि बनाने में काफ़ी आसान रहता है और इसके साथ फिनिशिंग भी अच्छी आती है और हमारे प्रोजेक्ट में कोई भी झोल नहीं पड़ता। तो डिज़ाइनिंग आप किसी तरह से भी कर लीजिए। अगर आपको फ्री हैंड ऐसे चलाना नहीं आता तो आप हल्का सा ड्रॉ कर लीजिए और कोई सा भी डिज़ाइन जो है आप बना सकते हैं। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, आपके लिए वीडियो हेल्पफुल है, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस जो है मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। और काफ़ी सारे वीडियोस जो है मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।